हेलो एवरीवन, वेलकम अगें टू लंगरे देतीमन तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगी कि जितनी भी वेकैंसी निकलती है, नोटिफिकेशन जहां के भी आते हैं वो मैं सभी आप लोगों को बताती हूं, समय पर बताती हूं ताकि आप लोग अप्लिकेशन कर सको बाकी डिटेल इन्फॉर्मेशन मेरे दोरा वीडियो में दी ही जाती है, लिंक मैं आप लोगों को साथ इसलिए शियर करती हूं ताकि आप लोग डिटेल में नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ सकें कस्तूर्वा गांधी विद्याले सिक्षक भरती से विग्यापन जारी हुआ है जहां 20 कस्तूर्वा विद्यालें से विकैंसी आई है यहां लास्ट डेट जो है वो 16 अगस्त रहने वाली है क्या आयू यहां पर मांगी गई है योगेता क्या रहने वाली है कैसे जो है चैन होगा आपको बता है यहां पर कोई भी आपका एक्जाम नहीं होगा नहीं कोई इंटर्व्यू होगा ठीक है यहां पर जो भरती होती है वह है आप लोगों की सीधी भरती होती है यानि कि आप लोगों की क्वालिफिकेशन के बेस पर आप लोगों को यहां ले लिया जाता है वेतन जो है यहां 22,000 रुपे आपको मिलेगा कैसे अप्लाइ करना है चलिए सारी चीज़े हम नोटिफिकेशन में देखते हैं समगर शिक्षा के तहट जो है यहां पर वेकैंसी आई है 20 कस्तूरवा गांधी आवासिय बालिका विध्यालेओं में निम्नवत रिक्त पदों पर नियत मांदे यानि फिक्स्ड एवम समविदा के आधार पर सैक्षिक सत्र 2023-24 के लिए केवल महला भिहरतियों के आवेदन पत्र आमंत्रित किये जाते हैं ठीके तो एक तो यहां पर फिक्स्ड और दूसरा समविदा दोनों ही तरीके से यहां पर आवेदन पत्र आमंत्रित किये जाते हैं केवल महला ही यहां पर आवेदन कर सकते हैं पूरोस यहां आवेदन नह तो ये जो पांच जो सब्जेक्ट हैं जो की पूर्ण कालिक सिक्षिका के हैं यानि बारवीं तक का ये स्कूल है जहां पर बालिकाएं पढ़ती हैं और बालिकाओं के लिए भी जो है यहां पर आवास यानि रहने खाने पीने की सोविधा होती है इसी तरीके से पूर्ण काल पर मन्त तो यहां पर आप लोग एक साल जो है वो काम करेंगे उसके बाद आप लोगों को आगे जो है वो बढ़ाते हुए जाएंगे यहां पर जो अनिवारे सेक्षिक और प्रेस सेक्षिन की योगेता जो मांगी गई है हिंदी गणित विज्ञान सामाजी गई से और अंग के लिए इन्होंने कहा है कि हिंदी एवं संस्कृत विज्ञान के साथ जो है वो इसनातक होना चाहिए अंजिक आलिक्स जो सिक्षिका है कंप्यूटर के लिए प्रेसिक्षित इसनातक यानि ग्रेजुएशन प्लस कंप्यूटर साइन्स या फिर कंप्यूटर का कोई डिप के साथ नेक्स्ट लेखाकार के लिए इन्होंने मांगा है कि इसनातक जो है वह आपने वानिज्य तथा MS Office पर कारे का ग्यान हो यानि Commerce वाले जो स्टुडेंट है यहाँ पर eligible हो जाते हैं साथ में computer जिक्षा का जो है यहाँ पर diploma मांगा गया है अगर पद की बात करें तो यहा लावा फिजिकल एजुकेशन में साथ हैं कि के आर्ट्स के लिए यहाँ पर छे हैं और यहाँ पर चार है लेखाकार के लिए उसके बाद जो है वह वह क्लास एर्थ तक अगर आपने उत्तिन यानि पास हैं अगर आप तो यहाँ मुखे रसोईया सहायक रसोईया चौकीद अगर एज की बात जो है वह मैं कहूं तो यहाँ पर लिखा है 25 से लेकर 45 वर्स तक की जो अभ्यारती हैं यहाँ पर आवेधन कर सकती हैं तो एज जो है वह आपकी 25 से 45 साल रखी गई है अब कैसे अप्लाई करेंगे और कब तक आप अप्लाई कर सकते हो तो 16 अगस्त तक ज प्रेशित आवेधन स्विकार होंगे जो जनपद के NIC की वेवसाइट www.priyagraaz.nic.in पर उपलब्द होंगे इनका यह कहना है कि जो application form है वो आप लोगों को इस website पर मिलेगा जिसका आप screenshot ले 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 लिख ले आप ठीक है तो यह जो है वो आप लोगों को इस site पर मिलेगा application form जिसको आप जो है registered post के द्वारा ही भेजें उसके बाद देखिए दिनाक 16 अगस्त की साम 5 बजे तक प्रेशित करना सूनिश्चित करें लिफाफे के ऊपर आप लोगों को कस्तूर्वा गांधी बालिका विध्याले हेतु आवेधन आवेधित पद का नाम एवम विशय ज जो है वो application form भी मिल जाएगे इसको जो हब आपको अच्छी से भरना है जो भी qualification है आप लोगों की और address जो है वो आप लोगों का बिलकुल यहीं पर लिखा हुआ है आप देख सकते हैं यहापर जिला परियोजना कारेल है समग्र सिक्षा प्रात्मिक विध्याले पुराना म मेरे जितने भी वीडियो है रेगुलर आप लोगों को टाइम पर मिल सकेंगे थैंक यू